इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड एफेक् करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये किड्नी की क्षती और अंधेपन जैसी डाइबिटीज की गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है। टैंडिया टेबलेट को आम तोर पर तब निर्धारित किया जाता है। जब आहार और व्यायाम या अन्य दवाएं अके भोजन के लिए जा सकता है। डोज आपकी कंडीशन और ब्लड शुगर लेवल पर निर्भर करेगी। डॉक्टर की सलाहनुसार ही इसका इस्तेमाल करें। अधिक्तम लाब पाने के लिए इसे रोज एक तैस समय पर ही लेना चाहिए। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहत तब तक दवा लेना बंद न करें। यह दवा आपके ब्लड शुगर के स्तर को नियंतरित करने और भविश्य में गंभीर जटलताओं से बचने में मदद करती है। इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशान निर्देशों का गंभीरता से पालन करें। आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट हाइपोग्लाइसमिया और कब्ज हैं। हाइपोग्लाइसमिया जैसे की हलका लक्षनों को पहचानना और इनसे निपटने के तरीके जानना आवश्यक है। आप शुगर या ग्लूकोस कैंडी साथ रखें और अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव हो तो आप इसे ले सकें। अगर साइड इफेक्ट नहीं जा रहे हों या आपको परेशान कर रहे हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी भी केड़नी या होट की कोई बीमारी या पैंक्रियस से संबंधित समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गरभवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे ल दवा का सेवन करते समय शराब को सीमित मातरा मिले क्यूकि इससे ब्लड शुगर के स्तर में कमी आने का जोखिम बढ़ सकता है। दवा सही तरीके से काम कर रही है। इसकी जाच करने के लिए आपको किड़नी फंक्शन और ब्लड ग्लूकोज लेवल जैसे नियमिट के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।